सो गाइज फाइनली यहाँ पे Chequered Tiles लगना चालू हो गया आपके प्लेटफॉर्म में। प्रीवियस वीडियो में मैंने बोला था कि मैं during the time of fixing मैं एक डिटेल वीडियो लेकर आऊँगा। तो आज हम लोग बात करेंगे कि फिक्सिंग के टाइम पे क्या-क्या चीज़ें एज एन CivilEngineer आपको देखनी है, मोटार का रेशियो क्या होना चाहिए, मोटार थिकनेस कितनी होनी चाहिए, डायमेंशंस कितना होता है, लेवल किस तरीके से ट्रांसफ़र करते हैं और वाटर लेवल का क्या यूज़ होता है। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को Subscribe करो, बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस करो, इससे आपको हमारे लेटेस्ट अपडेट हमेशा से पहले मिलते रहेंगे। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे डायमेंशन। तो सबसे पहले ये जान लो, मैंने प्रीवियस वीडियो में बहुत डिटेल में बताया, उस वीडियो को नहीं देखा तो आप आई बटन में क्लिक करके देख सकते हो। फिर से मैं एक बार रिपीट कर दूं, रेल लेवल से मैक्सिमम हाइट आपके Chequered Tiles का फिनिशिंग का होता है 840 mm, आप उसको 820 टू 840 रखोगे, इट कुड बी बेटर। उसके बाद है दोस्तों कि जब फिक्सिंग होता है तो आपका जो Chequered Tiles है उसका जो डायमेंशन होता है वैसे तो होना चाहिए 300 mm बाई 300 mm, लेकिन 5 mm जैसे मैंने बोला प्लस माइनस हो जाता है। तो यहाँ पे जो हमारा डायमेंशन मिल रहा है वो 305 mm क्रॉस 305 mm मिल रहा है और total number of chequered tiles जो यहाँ पे लग रहे हैं दोस्तों वो 7 लगते हैं। इसका मतलब ये है दोस्तों कि जब आप Chequered Tiles फिक्स करोगे 7 नंबर है, मतलब जो टोटल डिस्टेंस होगा आपके प्रीकास्ट फेस से, जहाँ पे आपने प्लास्टर कर रखा है प्लास्टर फेस से, वो हो जाता है 2.15 के अराउंड होता है। But it could be better कि आप उसको थोड़ा और बढ़ाकर करो। ढलाई जो करते हो ना आप, तो आपको करना है प्लास्टर फेस से आपको पकड़ लेना है 2.2, अगर आप 50 mm और बढ़ा देते हो तो वो भी अच्छा है। तो इट कुड बी बेटर कि आप 2.25 लेकर चलो प्रीकास्ट के फेस से, प्लास्टर फेस से। डायमेंशन के बाद इंपॉर्टेंट पार्ट है कि इसको बैठाने के लिए जो हमें मोटार लगाना पड़ता है उसकी रेशियो कितनी होती है, तो वो होगा one is to four. One stand for cement and four stand for sand. एक सीमेंट तो 4 आपको वहाँ पे बालू लेना है। तो ये मेजरमेंट कैसे करते हैं, तगाड़ी की हेल्प से। यहाँ पे जो हमारी तगाड़ी यूज़ हो रही है ना, तो उस एक तगाड़ी में अगर आप 50 केजी मतलब एक बैग खाली करते हो ना, तो तगाड़ी से नापते हो तो 2 तगाड़ी हो जाता है। तो अगर आप एक बैग का, एक बैग का अगर मोटार बना रहे हो तो उसमें क्या होगा कि वन इस टू फोर है, एक बैग में 2 तगाड़ी, तो उसमें फिर बालू कितना मिलाना है, वन इस टू फोर है, 2 बन रहा है तो फोर इंटू टू एट, मतलब आपको एक बैग सीमेंट का अगर मोटार आप बनाते हो तो उसमें आपको 8 गमला वहाँ पे बालू देना है, तो आपको वन इस टू फोर के रेशियो में आपका मोटार तैयार हो जाएगा। एक और इंपॉर्टेंट पार्ट है दोस्तों कि मोटार की थिकनेस कितनी होनी चाहिए, तो मिनिमम 20 mm आपको बिल्कुल प्रोवाइड करना है। 5 टू 10 15 mm और ज़्यादा प्रोवाइड करते हो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन 20 mm से कम अगर दोगे तो भाई आगे चल के क्या होगा कि Chequered Tiles अच्छे से बैठेगा नहीं और बाद में उखड़ सकता है। 20 mm मिनिमम आपको अपने मोटार की थिकनेस रखनी है वहाँ पे। उसके बाद है कि दोस्तों आप जब लेवल कर लेते हो, मोटार आपने डाल दिया वहाँ पे और उसके बाद अच्छे से लेवल कर दिया, लेवल करने के बाद ना एक और इंपॉर्टेंट है ये कि आपको वहाँ पे सीमेंट और वाटर का पेस्ट डाल के इस तरीके से डालना है और उसका फिर उसके ग्रूव बना देना है, जिससे आपका जो पकड़ है Chequered Tiles का और मोटार का वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग होता है, बॉन्ड अच्छा बनता है, बाद में उखड़ता नहीं है। तो ये एग्जीक्यूशन होता है Chequered Tiles फिक्सिंग करने का साइड पे।
अब बात आती है दोस्तों लेवल किस तरीके से प्रोवाइड करना। आप यहाँ पे देख सकते हो हमने हर 20 मीटर पे ऑटो लेवल की हेल्प से यहाँ पे लेवल प्रोवाइड किया है। रेल लेवल के अकॉर्डिंग 0.830 मीटर यानी कि 830 mm रेल लेवल के हाइट से चेकर tile का फिनिशिंग के हिसाब से हमने लेवल प्रोवाइड कर दिया इन एवरी 20 मीटर। ठीक हो गया। यहाँ पे एक गलती हुई थी दोस्तों कि हम लोग जब नहीं थे साइट पे तो यहाँ पे जो काम कर रहा था उसने क्या किया ना कि एक लेवल जो हमने प्रोवाइड किया था ऑटो लेवल की हेल्प से, वो उसी लेवल से वाटर लेवल के थ्रू आगे पूरे तरीके से लेवल को ट्रांसफ़र कर देता है। लेकिन ये RailwayConstruction में बिल्कुल गलत है। वाटर लेवल से अगर आप कोई भी लेवल ट्रांसफ़र करते हो मतलब कि वहाँ पे जो हाइट है वही हाइट आपको आगे मिलने वाला है जहाँ पे ट्रांसफ़र कर रहे हो। लेकिन हमारा जो रेल होता है ना उसमें ग्रेडियंट होता है, वो कहीं पे 10 मतलब हर एक मीटर पे 10 एम एम बीस एम एम या तो डाउन होगा या तो अप होगा। तो अगर आपने वाटर लेवल की हेल्प से एक ही हाइट को कहीं और ट्रांसफ़र कर दिया तो वहाँ पे अगर डाउन होगा या वहाँ पे अप होगा तो आपका लेवल गड़बड़ हो जाएगा according to the rail level. तो आपको हर 20 मीटर में 10 मीटर में आपको वहाँ पे देखना है कि आपका आरएल कितना है और उसके हिसाब से आपको ट्रांसफ़र करना ऑटो लेवल से वाटर लेवल से अगर करते हो आप रेलवे में तो फिर गड़बड़ होने वाला है। लेवल जो है, जो मैक्सिमम हाइट है वह तो ऊंचा हो जाएगा या तो आप डाउन में चले जाओगे, 820 से कम हो जाएगा या 840 से ज़्यादा हो जाएगा। अब आप वीडियो को देखकर बोलोगे सर आप बोल रहे हो कि वाटर लेवल यूज़ नहीं करना, बट यहाँ पे तो वाटर लेवल यूज़ कर रहा है, तो फिर ये क्या है? तो देखो क्या है कि जो Chequered tiles है 7 नंबर लग रहा है, जिसे मैंने आपको बोला कि टोटल डिस्टेंस हो जाता है 2.15 के अराउंड हो जाता है, ठीक है। तो हमारे सर्वे टीम ने एक तरफ दे दिया लेवल, ठीक है, तो हमें उसी लेवल को दूसरे तरफ ट्रांसफ़र करना है। हमारा जो लेवल का वेरिएशन आ रहा है वो लॉन्गिट्यूडनल डायरेक्शन में आ रहा है, हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में कोई नहीं है, ठीक है। आपको जीरो जीरो रखना है। Chequered tiles ऐसा नहीं कि स्लोप में, स्लोप में भी रहेगा तो भी वाटर लेवल के हेल्प से कर सकते हो। अगर वाटर आपके Chequered tiles मतलब platform में वहाँ पे गिरता है और उसको ड्रेन आउट करना है कहीं और, तो वाटर लेवल के हेल्प से भी उसको 10 एम एम बीस एम एम डाउन किया जा सकता है। लॉन्गिट्यूडनल डायरेक्शन में आप वाटर लेवल का यूज़ नहीं कर सकते हो क्योंकि वहाँ पे ग्रेडियंट बहुत ज़्यादा होता है, पॉसिबल नहीं है कि वाटर लेवल की हेल्प से किया जा पाए, ठीक है। तो यहाँ पे एक तरफ तो हमें लेवल दिया, दूसरे तरफ हमें ज़ीरो करना था, बस वहाँ पे देख सकते हो कि वाटर लेवल की हेल्प से यहाँ पे ज़ीरो करके ये वाटर लेवल, यहाँ पे वाटर लेवल में क्या होता है दोस्तों कि दोनों तरफ जब बबल्स निकाल दिया जाता है, उसमें पानी भर दिया जाता है और एक तरफ ना जो वाटर का लेवल होगा, जिस हाइट पे हमें मेजरमेंट, जिस हाइट को हमें ट्रांसफ़र करना है तो उसी वाटर लेवल को उस हाइट पे रखते हैं, ठीक है, सेम लेवल पे रखते हैं और दूसरी तरफ वाटर को देखते हैं, ठीक है। तो वहाँ पे जो वाटर अपना लेवल शो करेगा, जैसा आप देख सकते हो यहाँ पे जो लेवल शो कर रहा है ना, बस वो उसी लेवल को जो उस तरफ रखा गया वो उसी लेवल को यहाँ पे शो कर दे रहा है, एग्जैक्ट एकदम जीरो जीरो, ठीक है। तो हमें हॉरिजॉन्टल वे में डायरेक्शन में ट्रांसफ़र करना था, ठीक है। अब सर्वर दोनों तरफ तो नहीं देगा ना, तो वो क्या किया, एक तरफ दे दिया, वाटर लेवल की हेल्प से इसी साइड का लेवल को दूसरे साइड में हमने बहुत ईजिली ट्रांसफ़र कर दिया।
सो गाइस कुछ इस तरीके से Railway platform में Chequered Tiles की फिक्सिंग की जाती है। होप मैंने सारी डिटेल्स आपको बताने की, समझाने की कोशिश की है। स्टिल अगर कोई पॉइंट मिस हो गया है, किसी पॉइंट को लेकर कंफ्यूज हो दोस्तों, तो आप मुझे प्लीज़ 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 comment करके बताओ। अदरवाइज़ अगर वीडियो अच्छी लगती है दोस्तों तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करो, चैनल को Subscribe करो और अपने दोस्तों के साथ शेयर करो। Thank you.